हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो मैं आप सभी को एक इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूं, जो कि एमसीसी की तरफ से कुछ ही टाइम पहले, लगभग एक से डेढ़ घंटे पहले जो अपडेट किया गया है ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो जैसे कि आप सभी को पता होगा कि आपका जो neet ug 2021 की काउंसलिंग चल रही थी, तो उसका जो एक और राउंड इन्होंने स्पेशल स्ट्रे वैकेंसी राउंड के नाम से कंडक्ट करवाने के लिए बोला था, जो नोटिस आया था, ठीक है। तो उसकी जो चॉइस फिलिंग है और उसका जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो चुका है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन। तो हम लोग चलते हैं M C C dot N I C dot in पर, ठीक है। यहाँ पर जो है मैं यूजी मेडिकल काउंसलिंग पर क्लिक करता हूँ। तो सीट मैट्रिक्स के बारे में भी मैंने आपको बता दिया था और जो इसका ऑफिशियल नोटिस आया था वो भी मैंने आपको बता दिया था। अब आप यहाँ पर देख सकते हो, ये ब्लू बैनर में लिखकर आ रहा है online registration for special stray vacancy round, ठीक है। तो इस पर मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। ओके, तो यहाँ पर जो है, तो जिन्होंने पहले आ, मतलब रजिस्ट्रेशन कर रखा है सिर्फ वही कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में मैंने आपको अच्छे से बताया था, नहीं पता है अगर आपको एलिजिबिलिटी के बारे में तो आप जो है मेरी वीडियोस में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। एटीन को शायद मैंने अब अपलोड करी थी वो वीडियो जिसमें मैंने एलिजिबिलिटी के बारे में बताया था कि कौन कौन कैंडिडेट्स एलिजिबल है, ठीक है। तो यहाँ पर आप सभी को पता है mbbs की जैसे कि 323 सीट्स बची हुई हैं, तो जो भी मार्जिन पर रह गए हैं उनको जो है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज भी मिल सकता है। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की भी काफी सारी सीटें वैकेंट हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको रोल नंबर डालना, अपना पासवर्ड डालना है, सिक्योरिटी पिन एंटर करना है और जो है आपको साइन इन कर लेना है। उसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन अपना कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पर आ, मैं आपको दिखा दूं, जो आपका क्या बोलते हैं चॉइस फिलिंग है वो भी आपकी स्टार्ट हो चुकी है, उसका जो नोटिस था वो भी यहाँ पर दिया था, ठीक है। तो ऊपर यहाँ पर लिखकर आ रहा है, देख सकते हो आप ऊपर जो हेडलाइन लिख के आ रही है, द चॉइस फिलिंग और payment facility for special stray vacancy round of UG counselling 2021 is now available, ठीक है। तो ये स्टार्ट हो चुका है, तो जिसको भी करना है जल्दी से जल्दी जो है अपना रजिस्ट्रेशन कर लें। इसकी जो अभी लास्ट डेट है उस, उसके बारे में अभी कुछ नहीं पता, तो उसके बारे में जैसे ही पता लगेगा तो जो है मैं आपको बता दूंगा। हाँ, यहाँ पर लिखा हुआ है schedule for special stray vacancy round, तो ये भी मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ कि क्या शेड्यूल रहने वाला है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हो, payment of security deposit for special stray vacancy round 20 April to 21 April, यानी कि कल तक का ही आपके पास टाइम है, सिर्फ दोपहर 3 बजे तक का, क्लियर है। और चॉइस फिलिंग भी आपको कल दोपहर तक ही करनी है, 3 बजे तक, आ, ओके। और जो है आपकी सी प्रोसेसिंग जो होगी सीट अलॉटमेंट की वो 22 अप्रैल को होगी, रिजल्ट आपका 23 अप्रैल को आ जाएगा और रिपोर्टिंग जो है अलॉटेड कॉलेज में वो आपको 24 से 28 अप्रैल के बीच में करनी होगी, ठीक है। तो 325 टोटल सीट्स हैं, तो काफी अच्छा मौका है, जिसको भी सीट नहीं मिली है, जो मार्जिन पर रह गया था वो प्लीज जरूर इसको ट्राई करें, ठीक है। 50,000 रुपए की सिक्योरिटी फीस आपको जमा करनी पड़ेगी, ओके। तो ये सारा काम आप लोग कर लीजिए। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज को जरूर लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, और इससे जुड़ा कोई अपडेट आएगा तो वो मैं आपको तुरंत बता दूंगा, okay. So thank you and have a nice day.